Hello everyone, this is Neelam Chellani from Food in Vadodara. Welcome to Foodies Hub. As a collaboration, we are bringing to you the famous food delicacies in Vadodara. फिर क्या था,
ये है आम जिंदगी,
Hello everyone, welcome to Foodies Hub. मेरा नाम है नीलेश अमलानी और आज हम लोग लाए हैं काफी दिनों के बाद आपके लिए Street Food of Vadodara का पार्ट टू।
ये है मेंटोस जिंदगी। मेंटोस, दिमाग की बत्ती जला दे।
ये जो वीडियो है वो थोड़ा स्पेशल होने वाला है, इसलिए नहीं क्योंकि हम लोग बहुत भूखड़ हैं और Street Food बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन इसलिए भी क्योंकि इस वीडियो के लिए हमने कोलैबोरेट किया है एक बहुत ही छोटी सी प्यारी सी फूड ब्लॉगर के साथ जिसका इंस्टाग्राम पे पेज है Food in Vadodara नाम से। So please welcome Neelam Chelani.
सुबह सुबह सबसे पहले हम लोग गए Maskabun खाने।
चकली सर्कल से पहले अगर आप देखते हैं अलकापुरी में जो जीएसटी भवन है उसके बाद रात को साढ़े तीन बजे से मिलता है Maskabun. Maskabun यानी कि वो जो लोग मस्का लगाते हैं वो मस्का नहीं, अंदर बटर और चॉकलेट लगाते हैं वो वाला Maskabun. यहाँ पर काफ़ी वैरायटी के Maskabun मिलते हैं। आप अगर रात को कहीं निकलते हैं या सुबह सुबह किसी काम के लिए जा रहे हैं तो यहाँ से खाते हुए जाइएगा।
अभी हम खा रहे हैं चोको मिल्की Maskabun. यहाँ पे बहुत अलग अलग तरीके के Maskabun मिलते हैं, जैसे कि spicy maska bun, dry fruit maska bun, जो कि पच्चीस से पचास रुपए के बीच में मिलते हैं। सबसे बेस्ट बात यहाँ की ये है कि यहाँ पे you can customize your maska bun.
अचार भी डलवा लेता हूँ मैं। Maskabun खाने के बाद हम लोग आए हैं मेरी जिंदगी की सबसे फेवरेट चीज पीने, जो कि है, आप जानते हैं भाई, चाय।
वो मेरी भी फेवरेट चीज है।
रब ने बना दी जोड़ी।
अंबेडकर सर्कल के बाजू में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है Mahabhavani Tea Stall. यहाँ पर चाय के साथ मिलता है गरम गरम Poha और Sevusal. इसमें मैंने
पोहे के ऊपर डलवाया है Sevusal वाला गरम गरम रस्सा।
तो आप सुबह अगर चार से आठ में कहीं बाहर निकलते हैं तो आप यहाँ भी आ सकते हैं और खा सकते हैं। हम लोगों ने Maskabun खा लिया, चाय पी ली, पोहे खा लिए, अब क्या करना है?
Maskabun खा लिया, चाय पी ली, पोहे खा लिए, अब क्या करना?
Puff खाने चलते हैं।
चल Puff खाने चलते हैं।
कहाँ खाना है?
बेकर शॉप चले,
आगे से राइट ले लो।
चलो।
तू मेरा भाई है तो नोटों की सरकार है ना, नोट से बनाते अपने बेटों को ये स्टार है ना। आगे का ना नहीं मेरे को आता है, आ, आ, वो चले हम Puff तो खाए ना।
So this fresh puff is available at the Baker's Shop in Gotri, which is opposite to the Maruti Suzuki showroom. It has a perfect crisp and good quality of stuffing inside it.
એટલે તમે આ ખાઓ ને તો તમને ખાલી ખારી ખારી ખાવાનું ના મળે, અંદર બટાકા પણ એકદમ પ્રોપર દબાયેલા આવશે અને તમે જે ચાઇનીઝ Puff ખાવશો તો અંદર મેગી આવશે. અને જે બેસ્ટ વસ્તુ છે ને આ દુકાનની એ એ છે કે આ દુકાન સવારે ચાર વાગે ખુલી જાય છે. इसलिए अगर सुबह को आपको इच्छा होती है कि Puff खाना है मेरे को, तो इधर आने का, अभी खाएं अपने। तो भैया जब दो सिंधी ब्लॉगर आपके पास आए हैं तो आपको कोई सिंधी डिश तो खिलाएंगे ना। तो आज हम लोग आए हैं इक्यावन इयर्स ओल्ड लारी में, जो कि है वारिस झूलेलाल मंदिर के बाजू में। यहाँ पर ये सर्व करते हैं पिछले इक्यावन इयर्स से बहुत ही ज्यादा टेस्टी दाल पकवान। तो यार दाल पकवान खाने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत अलग अलग तरीकों से आप खा सकते हो। पकवान को तोड़ के खा सकते हो, ऐसे पूरा उसका बुक्का करके उसको कटोरी में डालो, ऊपर दाल डालो, ऐसे करके खा सकते हो। मेरा फेवरेट है ये। लेकिन हमारे जो नीलम मैडम है ये आपको एक्चुअल वे बताएगी इसको खाने का।
नीलेश के खाने के तरीके में और एक्चुअल खाने के तरीके में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन हम थोड़ा तमीज़ से खाते हैं। परफेक्ट।
गरम है लेकिन यही मजा है ये चीज खाने का, गरम गरम खाइए। तो आप आइए झूलेलाल मंदिर के बाहर ये लारी है, आइए यार। तो ये थी करीबन ग्यारह बारह बजे तक की चीजें। अभी थोड़ी धूप ज्यादा है, घर पे जाके आराम कर रहे हैं। मिलेंगे फिर से शाम को, और शाम की जो चीजें ना वो इससे भी ज्यादा मजेदार है। चलो ड्राइवर।
शाम के पाँच बज रहे हैं, फिर से चलते हैं कुछ अच्छा सा चटपटा खाने। लेकिन उससे पहले मैंने डिसाइड किया है कि नीलेश को कोई अच्छी सी कॉफ़ी पिलाई जाए, क्योंकि उसे कॉफ़ी ज़रा भी नहीं पसंद। तो हम आए हैं Raguvanshi Corner, जो कि अलकापुरी में संपतराव कॉलोनी में है। ले नीलेश।
लड़कियों के नखरे।
One, two, three.
Coffe पीने के बाद हम लोग आए हैं Pyarelal kachori में। ये है मंगल बाजार में, यानी बड़ौदा का सबसे क्राउडेड एरिया। बहुत मेहनत करके गाड़ी घुसाड़ के इधर आए हैं, तो इसके बदले यार लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।
ये Kachori यहाँ पर मिलती है पिछले पचास सालों से, यानी कि पिछले पचास साल से इन लोगों ने अपना टेस्ट काफ़ी मेंटेन करके रखा है। यहाँ पर आपको मिलेगी बेल वाली Kachori, जैन Kachori, सेव बटाका Kachori, सेव बूंदी वाली Kachori, और अगर आपको नॉर्मल बेल खानी है सिर्फ तो वो भी आप खा सकते हैं।
कभी भी आओ मंगल बाजार शॉपिंग करने तो यहाँ पर जरूर आइएगा खाने के लिए, जैसे हम दोनों खा रहे हैं।
After having Pyarelal Kachori, we are here in Alkapuri in front of Bank of Baroda, जहाँ पे बहुत सारी खाने को चीजें हैं, जैसे कि पानी पूरी, सैंडविच, लाइव ढोकला, डोसे।
फाइनली हम लोग आ गए मेरी सबसे फेवरेट प्लेस पे, जो कि है Anna Dosa. ये वही सेम प्लेस है जो कि आपको नीलम ने बताया, अलकापुरी में बी ओ बी बैंक के बाहर। ये Anna Dosa और भी तीन चार जगहों पे इनकी ब्रांचेस हैं पूरे बड़ौदा में फैली हुई। यहाँ पर ये बनाते हैं बहुत सारे टाइप्स के Dosa, पूरे दो सौ पचास टाइप्स के Dosa, पूरे ढाई सौ टाइप्स के डोसे बनाते हैं यहाँ पर। तो अपने खाते हैं वो, वो उस दिन क्या खाया था, मैसूर Dosa.
मैसूर।
अयो राम, मेरा सबसे फेवरेट। यहाँ पर आप खाइए मैसूर मसाला। अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो मैसूर मसाला ही खाइएगा। और यहाँ पर आकर जितनी चाहिए सांभर भी हो, जितनी चाहिए चटनी भी हो। देखिए आप तीन तरह की चीज़ें मिलती हैं। एक ये रेड चटनी जो कि थोड़ी तीखी आती है, ये अपनी वो नारियल वाली चटनी, और ये अपनी जो बेसिक सांभर होती है वो। तो इनकी सांभर भी बहुत अच्छी होती है। ये तीनों चीज़ें बहुत अच्छी हैं, आइए खाइए। तो क्या लगता है नीलम, कैसा हुआ आज का ये वीडियो?
मुझे तो बहुत मजा आया,
तो लोगों को अपना कोलैबोरेशन पसंद आएगा कि नहीं आएगा?
आना ही चाहिए।
तो खत्म करते हैं ये वीडियो।
चलो,
तो गाइज ये था आपके लिए Street Food of Vadodara का पार्ट टू। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। इस वक्त हम दोनों बैठे हैं MN soda पे, जो कि आता है ओपी रोड पे। अंदर के साइड एक लेन है जिसको बोलते हैं लायंस क्लब लेन। तो आप कभी रात को निकलते हैं Soda वोडा पीने तो यहाँ पर जरूर आइएगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो so please like, share and subscribe and do follow us on Instagram by Food in Vadodara and Foodies Hub. The details are given in the description below.
साथ ही साथ अगर आपके दिमाग में ऐसी कोई प्लेसेस हैं जो कि हमसे Street Food में रह गई हो तो उसको कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम लोग अगले पार्ट में उसको कवर करने का जरूर ट्राई करेंगे। इसके साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके किसी कैफे या तो रेस्टोरेंट में आकर हम लोग फूड रिव्यू करें तो उसके लिए भी आप हमको डी एम कर सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम के पेज पे। दो इंस्टाग्राम अकाउंट्स है, एक है Foodies हब, सॉरी एक है we are Foodies hub, जो कि हमने नाम थोड़ा चेंज कर दिया है इनोवेशन के लिए, we are Foodies hub. और जो दूसरा है जो कि नीलम चेलानी का पेज है वो है Food in Vadodara. किसी भी एक पेज पे आप डी एम करिए, हम लोग आपके रेस्टोरेंट या कैफे में जरूर आएंगे। अभी जाते हैं, पांच बजे से उठे हैं, थोड़ा आराम तो कर रहे हैं ना बाबा।
मैं तू गांडा है कि क्या चला रहा है यार?
गाना सुन शांति से। अरे इसमें शायरी बोलता है, तू शायरी तो सुन।
नहीं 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 सुननी मेरे को।
अरे यार।